दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Prime Teams में। तो ऐसे छोटा सा वीडियो है, मैच के थोड़ी ही देर पहले आएगा, तो आप लोग ट्राई करना कि भाई स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखना। बहुत छोटा सा वीडियो रहेगा, लेकिन चीज़ें बहुत सारी आपको समझाऊंगा। अगर आप वीडियो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखोगे तो आपके लिए मैच सुपर ईजी बन जाएगा। आपको पता चल जाएगा क्रेडिट कैसे सेव करने, कौन से प्लेयर को ड्रॉप करना है, कौन सा प्लेयर आपके लिए अच्छा कर सकता है। अगर आप नहीं जुड़े हो हमारे टेलीग्राम चैनल से तो भाई बहुत कुछ मिस कर रहे हो, गिव अवे अपडेट्स वगैरह बहुत सारे गिव अवेज जो हैं वो आते रहते हैं आपके लिए। रियल इलेवन हो या प्ले स्पॉट, दोनों ही ऐप्स पे आते रहते हैं। तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लोगे तो आपको दोनों का लिंक मिल जाएगा, दोनों डाउन डाउनलोड कर लो। खासकर ऐसे मैचेस के लिए काम आता है जहाँ क्रेडिट का इशू होता है। तो भाई रियल इलेवन पे तो बिल्कुल क्रेडिट की चिंता होती नहीं है, आप सारे अपने मनपसंद के प्लेयर्स ले सकते हो। और जहाँ सब टीम छाप के आते हैं अपने अपने फेवरेट यूट्यूबर्स की, वहाँ आप अपना दिमाग लगा के ये वीडियो देखोगे तो अपना दिमाग लगा के वो प्लेयर्स ले लोगे जो लोग क्रेडिट इशू की वजह से छोड़ रहे होते हैं, लेकिन जिनको पता नहीं होता है वो सेम टीम छाप के आज आ जाते हैं। दूसरी बात, इंटरनेशनल मैचेस बहुत सारे आ रहे हैं, कौन कौन से, ठीक है, श्रीलंका इंग्लैंड, या फिर आप बात कर लो वेस्ट इंडीज़ साउथ अफ्रीका, बहुत सारी इंटरनेशनल सीरीज़। उसके बाद इंडिया श्रीलंका। तो कहने का मतलब है कि यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, क्योंकि जितने भी इंटरनेशनल वीडियो के मैचेस आएंगे उन सब पे होगा आपके लिए गिव अवे। वीडियो के कमेंट गिव अवे के साथ साथ आ, किसी ऐप पे भी मैं गिव अवे दूंगा, तो ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखना और बेल आइकन प्रेस कर लेना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो लाइक करके स्टार्ट करना, थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा। PESHAWAR ZALMI और ISLAMABAD की हम बात करने वाले हैं, आप सबको पता है एलिमिनेटर एलिमिनेटर टू होने वाला है पाकिस्तान सुपर लीग 2021 जो अब खत्म होने वाली है। पॉइंट्स टेबल सिनेरियो अगर आपको बताऊं तो इस्लामाबाद फर्स्ट पे फिनिश किया था और पेशावर थर्ड पे। इस सीरीज़ की परफॉर्मेंस में आपको बता दूं, उससे पहले एक चीज़ बता दूं कि इस्लामाबाद जो है वो क्वालिफायर वन हार के आ रहा है और पेशावर जो है अपना एलिमिनेटर जीत के आ रहा है, ठीक है। तो पेशावर का कॉन्फिडेंस हाई रहेगा और ऑन पेपर अगर आप कंपेयर करोगे दोनों टीम्स तो आपको पेशावर थोड़ी सी फेवरेट्स लगेगी। तो अपन पेशावर से स्टार्ट करते हैं कि कौन से प्लेयर ने इस सीरीज़ में अच्छा परफॉर्म किया है। तो शोएब मलिक, शरीफ एंड कामरान, ये तीन बैट्समैन, वहाब रियाज, फ़ाहिम और मोहम्मद इरफान, ये तीन बॉलर, ठीक है। बैट्समैन बॉलर बता रहा हूँ, आप रिकॉर्ड चाहो तो देख सकते हो। जैसे आप वहाब रियाज दस मैचेस में सोलह विकेट इन्होंने लिए, ठीक। शोएब मलिक ग्यारह मैचेस में दो सौ चौहत्तर रन बनाए। तो ऐसे आप रिकॉर्ड्स पॉज करके देख सकते हो। मैं सिर्फ आपको प्लेयर्स के नाम बताऊंगा ताकि आपके दिमाग में घुस जाए, क्योंकि टाइम बहुत कम है। इस्लामाबाद की तरफ से आप Usman Khawaja, Colin Munro openers perform करते हैं तो टीम जीतती है। सिर्फ एक ओपनर के चलने से काम नहीं होता, यहाँ दोनों चलना पड़ता है। लास्ट मैच अगर आपने देखा हो तो ख्वाजा ने सेवेंटी प्लस की इनिंग खेली थी, लेकिन मुनरो फ्लॉप हो गए थे तो टीम नहीं जीत पाई। उससे पहले वाला मैच याद होगा तो ख्वाजा की हंड्रेड और मुनरो ने भी फिफ्टी के आसपास बनाए थे तो टीम जीती थी। तो I S I S L के जीतने के लिए फॉर्मूला यही है कि ख्वाजा मुनरो दोनों क्लिक करें। अब एक सिंपल सी चीज़ कि अगर कॉलिन मुनरो चेस करें तो ये आपके लिए अच्छे पिक हो सकते हैं, पहले बैटिंग करें तो ख्वाजा आपके लिए अच्छे पिक हो सकते हैं।
बॉलिंग सेक्शन से वही दो नाम, शादाब खान, हसन अली और तीसरे हमारे हो जाते वसीम जूनियर। अगर पहले बॉल डाले इस्लामाबाद तो लास्ट मैच में पहले बॉल डाल रहे थे, हमने टीम में लिया था, बहुत पिटाई हुई, हार गए थे, लेकिन लॉजिक लगाने, लॉजिक लगा के टीम बनाई, हारो जीतो आ, पार्ट है गेम का, ठीक है। फैंटेसी में आप सिर्फ जीत नहीं सकते या फिर आप कितनी भी घटिया टीम बनाओ सिर्फ हार नहीं सकते। आपको क्या है, बेसिक जो चीज़ें हैं उनको फॉलो करना है। रिजल्ट अपने हाथ में नहीं है, अपने हाथ में है मेहनत करना। दूसरी चीज़ है ट्रस्ट करना कि अगर मैं आपको कुछ बता रहा हूँ इतनी मेहनत करके तो आप सही होगा। तो यही चीज़ है, बस लगाओ या दिमाग लगाओ, दिमाग लगा के टीम बनाओ, उसके बाद रिजल्ट्स की चिंता मत करो। वेन्यू एंड पिच इन्फो वही same, Sheikh Zayed stadium Abu Dhabi, total matches वगैरह ये सब आपको पता है। लास्ट वीडियो अगर आप फॉलो कर रहे हो, लास्ट पीएसएल जो भी पूरा कवर किया है। Average first inning score 160, second inning 144। दोनों ही टीम में कौन सी टीम जो है अच्छा करती है इस ग्राउंड पे, तो भाई इस्लामाबाद थोड़ी सा बेटर करती है। आठ मैच खेले इस ग्राउंड पे, पाँच जीती है सिर्फ तीन हारी है। पेशावर फिफ्टी फिफ्टी, आठ मैच चार जीत चार हार। अब कौन सा प्लेयर है जो वेन्यू पे अच्छा परफॉर्म करता है, यानी अबू धाबी पे अच्छा परफॉर्म करता है, तो भाई शोएब मलिक है। बारह मैचेस में ग्यारह ग्यारह बार इन्होंने इस वेन्यू पे बैटिंग करी है, दो सौ तिहत्तर रन बनाए इस वेन्यू पे, चौंतीस का इनका एवरेज है। कामरान अकमल सात मैचेस खेले, दो सौ बत्तीस रन और तैंतीस का इनका एवरेज है। दोनों इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है अपनी अपनी टीम के लिए। वहाब रियाज बॉलिंग से, तो ये तीन तो आपके लिए मस्त पिक हो जाएंगे पेशावर से, इस्लामाबाद से। फिर वही प्लेयर आपको दिखेगा जो इस सीरीज़ में अच्छा कर रहा था, कॉलिन मुनरो, वो वेन्यू पे भी अच्छा कर रहा है। टेंथ हाईएस्ट रन स्कोरर है दो सौ तिरसठ रन के साथ, एवरेज देखोगे तो sixty five point seven five. Bowling section से फ़हीम अशरफ राना इंपॉर्टेंट कब हो जाते हैं आपके लिए, इंपॉर्टेंट ये हो जाते हैं। अब हुआ क्या है कि इनकी जो फिंगर है उसमें स्प्लिट वेबिंग आ गई, यानी थंब और जो इंडेक्स फिंगर है उसके बीच में वेबिंग हो गई, यानी गैप आ जाता है। अगर आप आसान भाषा में समझना चाहो तो अब उस उसकी वजह से इनको क्या है, बैटिंग में नीचे शिफ्ट किया जा रहा है। तो आप इनको सोल इनकी बॉलिंग पे अगर आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो तो आप बिल्कुल देना, वरना आप शादाब को ही प्रेफर करना, क्योंकि ये तो भाई अपने आप को बैट्समैन मानते हैं। चार नंबर पे आ जाते हैं, खैर रन नहीं बना रहे वो बात अलग है, आ, लेकिन स्पिन हमने लास्ट मैच में देखा था कि भाई आधा आधा मीटर स्पिन करवा रहे थे शादाब, तो आपके लिए अच्छे वाइस कैप्टनसी ऑप्शन हो सकते हैं शादाब और फ़हीम अशरफ भी हो सकते हैं अगर आप जीएल वगैरह खेल रहे हो। तो आईएसएल की तरफ से मुनरो, फ़हीम और शादाब पहले बॉल डाले तो हसन अली। अब इकोनॉमिकल बॉलर तो साबित हो रहे हैं हसन अली, लेकिन विकेट्स नहीं मिल रहे हैं। टफ सिचुएशंस में बॉल डालने आ जाते हैं अपनी टीम के लिए जब जब टीम की हालत ख़राब होती है और अच्छा ओवर डाल के निकल जाते हैं, इसी वजह से विकेट नहीं मिल पाते। रिसेंट टी ट्वेंटी मैचेस देखोगे इस ग्राउंड पे तो आप पॉज करके देख सकते हो। नोटिस कर लो कि जो टीम 180 बना रही है वो डिफेंड करने में सक्सेसफुल हो रही है, बाकी टीम्स जो है वो स्कोर चेस कर ले जा रही है। अगर आप इस वेन्यू पे देखोगे, शादाब ने थोड़े दिन पहले पैंतीस रन बनाए थे, दो विकेट लिए थे, उससे पहले उससे पहले ख्वाजा के सत्तर रन है, फिर हंड्रेड है ख्वाजा की, मुनरो के रन है। तो यही कुछ गिने चुने प्लेयर्स हैं जिनको आज भी आपको लेना है अपनी टीम में। थोड़ा सा सिंपल कर देता हूँ, सीधे प्लेइंग इलेवन पे जाएंगे, फर्स्ट बॉलिंग सेकंड बॉलिंग वो आप देखते रहना। इस्लामाबाद से प्लेइंग इलेवन इस वेन्यू पे ये सारे रिकॉर्ड्स है भाई, बहुत मेहनत से बनाए, पॉज करके देख लेना, टाइम नहीं है, इसलिए मैं आपको सीधा जो है वो प्लेइंग इलेवन और फर्स्ट सेकंड में किसको आपको फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग में वो आपको लिए क्लियर कर देता हूँ। तो भाई इलेवन की तरफ आप देखो, कामरान अकमल, हज़रतुल्लाह ज़ज़ाई, तबाही मचा के रखी है ज़ज़ाई ने, एक इनिंग अच्छी खेली फिर फ्लॉप हुए, अब कल अच्छी खेली, यानी कि आज फ्लॉप हो सकते हैं। तो भाई इस थ्योरी पे अगर आप बनाते हो टीम तो आप ज़ज़ाई को छोड़ना मत, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी मत देना, बस लास्ट मैच की परफॉर्मेंस देखिए, यही कहने का मतलब है। तो अकमल ज़ज़ाई इंपॉर्टेंट, हैदर या इमाम, अब भाई जो काम इमाम कर रहे हैं वो काम हैदर कर रहे थे, तो हैदर क्या है थोड़े से जो हैं strong player, strong in the sense shot making अच्छी है, बड़े स्ट्रोक्स लगा सकते हैं। वहीं इमाम उल हक क्या है थोड़ा सा डिफेंसिव प्लेयर है, तो हो सकता है कि हैदर को आज ले आए वापस इमाम की जगह। तो ज़ज़ई और कामरान अकमल अगर हैदर आते हैं और पहले टीम बैटिंग करती है तो इंपॉर्टेंट। उसके बाद शोएब मलिक मस्ट पिक आपके लिए, शेरफेन रदरफोर्ड। अब भाई ये परफॉर्म तो अच्छा कर रहे हैं, लेकिन ये ऐसे प्लेयर है कि जिस दिन आप लोगे उस दिन अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे, जिस दिन आप नहीं लोगे उस दिन ज़रूर कुछ अच्छा करके जाते हैं। रोवमैन पॉवेल, वहाब रियाज बॉलिंग से, उसके बाद उमैद आसिफ अगर पहले बॉल डाले तो आयरन मैन आपके लिए इंपॉर्टेंट वहाब रियाज के साथ, या फिर आप मोहम्मद इमरान जो कल हमें दिखे थे किसकी जगह, समीन गुल की जगह, उन्हें ले सकते हो। एक दो ओवर डेथ में डालेंगे और मोहम्मद इरफान जो है अपने पंद्रह ओवर से पहले पहले अपने सारे ओवर ख़त्म कर जाते हैं, तो आप अपने दिमाग से ये देख लेना। उसके बाद हम इस्लामाबाद के साथ चले तो कॉलिन मुनरो और उस्मान ख्वाजा ओपन करना चालू रखेंगे। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो ख्वाजा भाई आउट 175 रन बनाए लास्ट अपने दो मैचेस में। देख लो भाई किसको ड्रॉप, एक को तो ड्रॉप करना पड़ेगा अगर आपको क्रेडिट मैनेज करना है, या तो आप रियल इलेवन पे खेल लो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन दोनों में दे दूंगा, जहां से आपको पसंद आए वहां से डाउनलोड कर लेना। REFFERAL CODE यूज़ कर लेना RAJ11, तो आपको सौ रुपये का बोनस मिल जाएगा, आपका फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। अगर रियल इलेवन पे खेलोगे तो दोनों ले पाओगे, क्योंकि क्रेडिट का कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर आप भी ड्रीम इलेवन से स्टिक करे हुए हो अभी भी तो उस्मान ख्वाजा, कॉलिन मुनरो दोनों में से कोई एक ड्रॉप करना, क्योंकि मैं आपको एडवाइस नहीं दूंगा कि आप मलिक को ड्रॉप करो, ठीक है। तो ख्वाजा, मनरो, अखलक, फिर इफ्तिकार, इफ्तिकार के बाद आसिफ अली, शादाब खान, फ़हीम अशरफ, हुसैन तलत, हसन अली, वसीम जूनियर, आकिफ जावेद। मुझे लगता नहीं ये इनको कोई चेंज करने की ज़रूरत है, बस ये है कि अपने प्लान्स सही तरीके से लगाएं। वसीम जूनियर जो हैं लास्ट ओवर आपने देखा होगा कितना अच्छा बॉल डाल के गए, उससे पहले length ball, length ball Charles और मकसूद उन्हें मारे जा रहे थे। चलो ठीक है, आज भी मैं लूँगा, अगर पहले इस्लामाबाद बॉल डाले तो वसीम जूनियर की तरफ हम फिर से जाएंगे। Safe captaincy vice captaincy option आपको इस्लामाबाद की तरफ से अगर बनाने हैं तो मुनरो और ख्वाजा से बेस्ट आपके लिए होंगे नहीं। थोड़ा सा अगर आप रिस्क ले सकते हो तो शादाब के साथ आप पेयर कर सकते हो। अगर आपको लगता है इस्लामाबाद जीत रही है तो आप captain Shadab, vice captain Munro या ख्वाजा में से किसी को बना सकते हो। और आपको लगता है नहीं कड़ा कंपटीशन देगी तो पेशावर से आप हज़रतुल्लाह ज़ज़ाई हिट और मिस है, आपको पता है। वहाब रियाज और उमैद आसिफ पहले बॉल डाले तो आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हो, अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं आपके लिए कैप्टन से वाइस कैप्टन से आपसे स्मॉल लीग की टीम के लिए। अब आपको मैं ड्रीम इलेवन पर अपनी टीम बना के दिखा देता हूँ।
लिया है। कौन कौन से अपने लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं तो आपको पता होगा अकमल इधर से बैटिंग सेक्शन से आपके मलिक और जज़ई जज़ई को ड्रॉप मत करना। खैर मुझे लग रहा है आज नहीं चलेंगे, फिर भी सेफ्टी रीजंस आपकी सुरक्षा आपके हाथ है तो आप मत करना ड्रॉप, ठीक है। जज़ई और मलिक बैटिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन से आप कामरान अकमल, बॉलिंग सेक्शन से आपको पता है वहाब रियाज और ऑलराउंडर सेक्शन से उमैद आसिफ। खैर Umaid Asif as an allrounder मुझे लगता नहीं है खेलते हैं, बॉलिंग सेक्शन में इनको देना था, उसी वजह से थोड़ी जो है टीम डिसबैलेंस हो रही है। देखते क्या कर सकते हैं अपन। ये पांच प्लेयर जो है पेशावर की तरफ से कोर प्लेयर्स हैं, टीम पहले बॉलिंग करे बाद में बॉलिंग करे कुछ भी करे, ये पांच प्लेयर आपको अपनी टीम में रखने हैं। उसके बाद इस्लामाबाद की तरफ से बात करें तो इधर से शदाब और फ़हीम ऑलराउंडर सेक्शन से। अब इफ्तिखार को क्या कर दिया कि बैटिंग सेक्शन में दे दिया और क्रेडिट भाई साढ़े नौ कर दिए, तो इफ्तिखार शायद मैं मैनेज ना कर पाऊँ, आपको करके बता देता हूँ। कॉलिन मनरो, उस्मान ख्वाजा अगर आप लोगे तो आपकी टीम जो है वो पैक हो जाएगी। फिर बॉलिंग सेक्शन से भी आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, यहाँ से लेना पड़ेगा वसीम और आठ क्रेडिट के आपके पास जो भी अबरार अहमद मुझे लग रहा है कि आज आएंगे, आ, किसकी जगह वो तो देखना पड़ेगा, शायद से वो आएंगे के उस्मान की जगह। तो अगर अबरार आते हैं तो मैं अबरार को ले लूँगा, अगर अबरार नहीं आते हैं तो जो मैंने बताया था कि ख्वाजा और मुनरो दोनों अपन मैनेज नहीं कर सकते अपनी टीम में, तो अपन क्या करेंगे फिर इफ्तिखार ले लेंगे। अपने पास साढ़े आठ क्रेडिट फ्री हो जाएंगे, फिर आप आकिफ जावेद या मोहम्मद इरफान सीनियर की तरफ जा सकते हो। ये आपकी एक बैलेंस टीम बन जाएगी। कैसे बैलेंस टीम बन जाएगी? तीन बॉलर्स आपने इधर से ले लिए, वहाब रियाज, इरफान और उमैद आसिफ। इधर से आपने एक स्पिनर शदाब खान, फ़हीम अशरफ और मोहम्मद वसीम। दोनों तरफ के अपन ने जो बॉलर्स कवर कर लिए। शोएब मलिक मिडिल ऑर्डर से, ओपनर जज़ई, इधर से ओपनर मुनरो और मिडिल ऑर्डर से इफ्तिखार और अपने Kamran Akmal wicket keeping section से। तो सबसे बैलेंस टीम जो है वो मुझे ये लग रही है, until and unless Iftikhar flop हो जाते हैं। अगर इफ्तिखार फ्लॉप आपको लग रहा है कि होंगे, जो मुझे लगता नहीं है कि होंगे, तो मेरी एक्सपेक्टेशंस आए हैं इफ्तिखार से। अगर आपकी नहीं है तो आप इफ्तिखार की जगह आसिफ अली ले सकते हो, तो आपके पास और क्रेडिट्स की जो इशू है वो सॉल्व हो जाएगा और फिर आप इधर से हसन अली ले सकते हो। एक चीज़ बता दूं कि अगर पहले आईएसएल बॉल डालेंगे तो मैं हसन अली की तरफ बिल्कुल रुख करूंगा, चाहे मुझे इफ्तिखार ड्रॉप करना पड़ जाए। फिर मैं इफ्तिखार की जगह एक रिस्क लूँगा, वो लूँगा मैं अखलक की तरफ, कि मैं यहाँ से अखलक ले लूँगा और मोहम्मद इरफान को ड्रॉप करके हसन अली ले लूँगा। फिर मेरे पास एक क्रेडिट और फ्री हो जाएगा, तो मैं कॉलिन मुनरो की जगह ख्वाजा भी ले सकता हूँ। ये चीज़ आप कर सकते हो, लेकिन अभी के लिए जो मैंने आपको सेफ टीम दी है उसी के साथ आप जाना। बाकी उसके बाद कोई चेंज होता है टॉस वगैरह के बाद तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। टेलीग्राम का लिंक कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन दोनों जगह है, बार बार बोल रहा हूँ, ज्वाइन हो जाओ, काफ़ी कुछ मिस कर जाओगे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शन अगर आप मैं आपको दे दूँ तो ध्यान से सुनना, आईएसएल पहले बॉल डाले तो फ़हीम अशरफ और Shadab clear cut captaincy vice captaincy दे देना, मुझे लगता नहीं है जज़ई ओपनिंग से आज अच्छा कर सकते हैं। कामरान अकमल, आप ये प्लेयर है जो आपके लिए अच्छा करके दे सकता है भाई, एक्सपीरियंस प्लेयर है, वेटरन प्लेयर है और ऐसे ही प्लेयर्स बड़े मैचेस में काम आते हैं। या तो कामरान अकमल या तो मलिक के साथ आप पेयर कर सकते हो, शदाब मलिक या अशरफ अकमल या फिर शदाब अकमल मलिक, जैसा भी आपको करना चाहो। लेकिन अगर आपको रिस्क लेना है, जैसे कि आप चार या पाँच मेंबर वाली लीग खेल रहे हो, खासकर ड्रीम इलेवन या फिर अपन किसी ऐसे ऐप ऐप की बात करें जहाँ जो विकेट्स के पॉइंट ज़्यादा होते हैं, जैसे एक विकेट का पॉइंट है पच्चीस, ठीक है, उस पर अगर आपने एल बी और बोल्ड करवा दिया तो आठ प्लस है आपको, यानी तैंतीस जो है, तैंतीस पॉइंट एक विकेट से। अब ये होगा क्या कि अशरफ डेथ में बोल्ड डालेंगे, अगर दो विकेट ले गए तो सिक्सटी सिक्स इंटू टू कर लो, आराम से आपको एक सौ चालीस पॉइंट दे जाएंगे अशरफ। तो यही कहने का मतलब है। और अशरफ और शादाब के साथ आपने पेयर कर लिया और दो दो विकेट दोनों ले गए, जो मुझे लग रहा है आईएसएल पहले बॉल डालेगा तो बिल्कुल ले सकते हैं। तो हो सकता है कि ये आप एक तरफा विन कर जाओ, लेकिन एक डिसएडवांटेज ये है कि ये नाइट गेम है, ठीक है। अब नाइट गेम में होता क्या है, ड्यू आती है, अब ड्यू जैसे ही सरफेस पे आती है तो बॉल उतना स्पिन होगा नहीं जितना शदाब का डे गेम में हो रहा था। इसी वजह से मेरा एक ये भी रीज़न है कि मैं अशरफ और मलिक या फिर अकमल और शदाब ऐसा करके जाऊँ। अब शदाब का एक प्लस पॉइंट सिर्फ ये प्लस पॉइंट है कि भाई बैटिंग ऊपर करने आएंगे। खैर मुझे उतनी उम्मीद नहीं है इनकी बैटिंग से, ये खुद को बैट्समैन ज़रूर मानते हैं लेकिन मैं नहीं मानता, मैं अभी भी इनको बॉलिंग ऑलराउंडर जैसे ट्रीट करता हूँ। तो हो सकता है कि आज मैं मनरो को भी बना दूँ, लेकिन मनरो के रियाज के अगेंस्ट जो है वो रिकॉर्ड्स अच्छे नहीं हैं। तो बस यही बात है कि मैं मनरो को बनाने से थोड़ा सा एडवाइस नहीं करूँगा। सेफ पेयर मैंने आपको बता दिया है। ग्रैंड लीग में आप क्या कर सकते हो भाई, ग्रैंड लीग में आज आप जज़ई को ड्रॉप कर देना, कैप्टन बना देना मलिक को, चार से पाँच टीम में मलिक को कैप्टन बनाना और वाइस कैप्टन रोटेट करना आईएसएल के मिडल ऑर्डर के साथ, ठीक है। आईएसएल का मिडल ऑर्डर यानी हुसैन तलत, इफ्तिखार, शदाब, अशरफ, आसिफ अली, इन सब के साथ आप रोटेट करोगे तो आपके लिए ग्रैंड लीग में अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। प्रेडिक्शंस मैं आपको दे दूं तो मुझे लग रहा है कि आईएसएल अगर पहले बॉल डाले तो वो जीत जाएगा, और यानी कहने का मतलब है कि जो भी चेस करेगा वो जीत जाएगा, ये मेरी प्रेडिक्शन है। प्लेयर्स कौन कौन से अच्छा कर सकते हैं तो भाई आ, मुझे लग रहा है आज कॉलिन मनरो परफॉर्म करेंगे, कामरान अकमल, शोएब मलिक उधर से, और इफ्तिखार अच्छा कर सकते हैं। शदाब मुझे लगता है एक विकेट से ज़्यादा विकेट नहीं लेंगे, आ, अगर सेकंड इनिंग में डालते हैं तो हो सकता है कि दो ले लें, लेकिन अगर फर्स्ट इनिंग में बॉल डालते तो उतना नहीं ले लेंगे। और फ़हीम अशरफ हो सकता है पहले बॉल डालते तो दो, दो से तीन विकेट ले जाएँ। वहाब रियाज भी आपके लिए पंट पिक हो सकते हैं अगर आप बारह मेंबर तेरह मेंबर की लीग खेल रहे हो। होपफुली आपको सब समझ आ गया होगा। अभी भी वीडियो लाइक नहीं करी तो भाई कर देना, बहुत मेहनत से बनाई है इतना एंड टाइम पे ताकि आपको सब समझ आए। इंटरनेशनल मैचेस का सिनेरियो बता दिया है, गिव अवे वगैरह का सब बता दिया है। तो मिलता हूँ आपसे किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। वैसे मन, मन नहीं था मेरा कि गिव अवे करूँ, लेकिन कर देता हूँ। एक छोटा सा गिव अवे फिफ्टी रुपीज़ का आपको वाउचर मिल जाएगा, ठीक है। उसको उसमें आपको बताना है कि इफ्तिखार अहमद कितने रन कर रहे हैं आज। ए, सीधे से क्वेश्चन है, हैशटैग वगैरह कुछ यूज़ मत करना, सिर्फ रन लिख देना इफ्तिखार अहमद लिख के, आ, मैं समझ जाऊंगा कि आपने पार्टिसिपेट किया है। बस चैनल सब्सक्राइब और वीडियो लाइक कर देना तो आप एलिजिबल हो जाओगे। आ, बाकी सिनेरियो मैंने आपको पहली वीडियो में समझा दिया।
बाय बाय टेक केयर, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में जो होगी कल। कल आएगी वीडियो दिन में, ठीक है, किसके मैच की? इंग्लैंड और श्रीलंका के मैच की। टी ट्वेंटी मैच है, एक्साइटिंग मैच है। स्क्वाड में कुछ चेंजेस हैं, खासकर श्रीलंका। भाई श्रीलंका का पूरा स्क्वाड नया है, तो वीडियो मिस मत करना, आपके लिए अच्छा होगा। पहला मैच है ग्रैंड लीग के लिए अच्छा मैच मैच हो सकता है। कोशिश करूँगा ग्रैंड लीग की टीम्स दूँ आपको। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, all the best.